नमस्ते जी। योग व स्वास्थ्य के प्रतिदिन के इस कार्यक्रम में आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करता हूँ। मैं योग आचार्य हेमंत एवं प्राकृतिक चिकित्सक आप सबके हितार्थ अच्छा स्वास्थ्य कैसे नेचुरोपैथी से योग से मिल सके उसके लिए प्रतिदिन आपके बहुत उपयोग की चीजें लाता हूँ, जिनको करके हम सब स्वस्थ शारीरिक रूप से, मानसिक और बौद्धिक रूप से स्वस्थ, बलवान बन सकते हैं। आज हम बताएँगे आपको कि दिमाग को तेज करने के चमत्कारी उपाय कौन-कौन से हो सकते हैं। चमत्कारी इसीलिए कह रहा हूं कि वास्तव में अगर इनको नियमित रूप से आप करें तो निश्चित रूप से यह दिमाग को इतना तेज बना देगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। आजकल सबसे ज्यादा याददाश्त की समस्या चल रही है। तो याददाश्त की समस्या ऐसी है कि प्रेजेंस ऑफ माइंड ना होने के कारण से मन एक समय में कई कई कार्यों को करता है। भोजन भी कर रहे हैं तो दूसरे कोई कार्यों को सोच रहे हैं, अखबार पढ़ रहे हैं तो दिमाग में कुछ और चल रहा है, नहा रहे हैं तो कुछ और चल रहा है, तो ध्यान कर रहे हैं तो कुछ और चल रहा है, व्यापार कर रहे हैं तो कुछ और चल रहा है, पढ़ाई कर रहे हैं तो भी कुछ और चल रहा है। विशेषकर खाने के टाइम तो पचासों जगह, कम से कम तीन चार जगह पर मन को इधर उधर भटका देते हैं। तो ये सब पहले तो ऐसे गलत अभ्यासों को छोड़ें। एक कार्य को जब करें तो एक ही कार्य में मस्तिष्क को, मन को लगा के रखें और फिर कुछ प्रयोगों को करें। किसी भी एक प्रयोग को कर लीजिएगा, मैं बहुत सारे बता रहा हूं। सबसे पहला एक प्रयोग है वो है आठ से दस बादाम, अच्छी क्वालिटी के बाजार से मिल जाए ऐसे बादाम को ले लें। उनको रात को या शाम को किसी भी कांच के बर्तन में पानी में भिगो दें। सुबह उनको <clears throat> छील करके उनका बारीक बारीक उनको पीस लो, टुकड़े नहीं करना, बारीक पीसना है, या तो किसी चीज पर रगड़ करके बारीक पीसना वो ज्यादा ठीक रहेगा। आंखें यदि जिन लोगों की कमजोर हैं, बहुत ज्यादा धीरे धीरे और होती जा रही हैं, अभी ऑनलाइन के कारण से काफी सारे लोगों के आंखें और दिन भर दिन नंबर बढ़ता ही जा रहा है, तो उन सब के लिए यदि आंखें कमजोर हैं तो काली मिर्च भी पीस लो थोड़ी सी, और इसको उबलते हुए दूध में ढाई सौ ग्राम दूध हो पाव भर, इस पाव भर दूध में मिलाएं इन आठ दस बादाम को और थोड़ी सी काली मिर्च को। थोड़ी सी कितनी, जो जिस चम्मच से हम भोजन करते हैं उस भोजन वाले चम्मच में चौथाई चम्मच काली मिर्च पिसी हुई हो, इतनी सी हो। ये आपको दूध पीना है बादाम और काली मिर्च का, इससे दिमाग अच्छा तेज हो जाता है। आगे चलते हैं, अब इसका कैसे इसको प्रयोग करते हैं, एक तो मिला लेना। अब ये दूध जब उफन जाए तीन बार, मतलब एक बार उफने, फिर दूसरी बार उफने, फिर तीसरी बार उफने, तीन बार जब उफन जाए तो इसको उतार करके एक चम्मच देसी घी डालें।
और दो चम्मच बूरा डालें या चीनी डालें, फिर ठंडा होने देंगे। पीने लायक जब रह जाए तो इसको पंद्रह दिन से लेकर के चालीस दिन तक इसका प्रयोग करना है। ऐसे नहीं कि पाँच सात दिन किया, पंद्रह दिन से चालीस दिन तक ऐसा प्रयोग करें। दूसरे दिन फिर बनाएँ, फिर से पाव भर दूध लेवें, फिर से आठ दस बादाम को छिलका उतार करके उनको घिसें पानी में, पहले भिगो करके रखें, फिर सुबह उनका छिलका उतार करके और उसके बाद उसको दूध में डालें, पूरा पिस जाए और उसके अलावा काली मिर्च को भी डालें। यदि आपकी आँखें कमज़ोर नहीं है तो फिर आपको काली मिर्च नहीं डालनी, तो ये केवल बादाम को ही डालना करना है। घी और दो चम्मच बूरा या चीनी, ये सब तो डालना ही डालना है। और ज़रूरत के मुताबिक जितने भी आपकी ज़रूरत है, जैसे मान लो बहुत ज़्यादा समस्या है आपको तो पचास दिन तक करें, ज़्यादा याददाश्त की समस्या है तो साठ दिन तक करें, इसको करें। निश्चित रूप से आपकी मस्तिष्क में जो है स्मरण शक्ति दूर, जो स्मरण शक्ति कमज़ोर हो गई है उस समस्या को दूर करेगा, दिमाग तेज करेगा। और ये बेहतरीन इलाज बता रहा हूँ, बेहतरीन उपाय है। सबसे पहले ही इसलिए बता रहा हूँ कि सरल भी है और उत्तम भी है। और इसमें बादाम को बिल्कुल बारीक बारीक पीसना बहुत जरूरी है, ऐसे नहीं कि टुकड़े टुकड़े रह जाए, बहुत पीसो और उसको भी बारीक पीस करके पेस्ट की तरह ही प्रयोग करना है। ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। ब्राह्मी जो होती है, दूसरा प्रयोग बता रहा हूँ, ब्राह्मी जो होती है दिमाग तेज करने के लिए बहुत अच्छी दवाई होती है, बहुत अच्छी टॉनिक होती है जो दिमाग की नसों को मजबूत करती है। इसके लिए रोज आपको दो चम्मच ब्राह्मी का जो चूर्ण बाजार में मिल जाता है, दो चम्मच गर्म पानी में मिक्स करके इसको लेना चाहिए। दो चम्मच ब्राह्मी, दो चम्मच गर्म पानी, इसको मिक्स करके आप जरूर लेवें। ये आपके लिए दिमाग की बहुत शक्ति बढ़ाएगा और बौद्धिक रूप से विकास करेगा, बुद्धि को बढ़ाएगा, याददाश्त को भी बढ़ाएगा, बुद्धि भी बढ़ाएगा। रोजाना अगर तीसरा उपाय बता रहा हूं, यदि रोजाना हम हल्दी का सेवन यदि करें तो उसमें <clears throat> हल्दी, जैसे आप जानते हैं हल्दी बहुत सारे जख्मों को, आंतरिक जो जख्म है उनको दूर करने का बड़ा अच्छा सामर्थ्य रखती है। जिन लोगों को चोट लग जाती है वे लोग भी हल्दी वाला दूध पीते हैं, ये जरूर बात है। अभी कोरोना में भी काफी सारे लोगों ने हल्दी वाला दूध पिया था। तो हल्दी यदि रोजाना हम सेव, सेवन करते हैं तो उससे भी हमारा दिमाग तेज रहता है। हम जो भी चीज खाएँ उसमें हल्दी जरूर मिलाएँ। अगर आपको हल्दी का सेवन करना है तो काफी सारी चीजों में मिलाई जा सकती है ये।
क्योंकि हल्दी जो होती है ना, हमारे मस्तिष्क की जो मरी हुई कोशिकाएँ हैं, जो डेड सेल्स हैं हमारे ब्रेन के, उनको भी जीवित कर देता है। इसीलिए जब वो डेड सेल्स जीवित हो जाएँगे तो हमारा दिमाग तेज कैसे नहीं होगा? बिल्कुल होगा। यदि किसी को नींद नहीं आ रही ना और डिप्रेशन का कोई शिकार हो गया है तो वो क्या करें, मरीन केसर एक बाजार में मिलता है, एक कश्मीर का केसर मिलता है, ऐसे मरीन केसर मिल जाता है। आप अगर उसको, जो लोग समृद्ध हैं उनके लिए उपाय है, क्योंकि केसर महँगा आता है, तो मरीन केसर का उपयोग करना शुरू कर देना चाहिए उनको। क्यों? क्योंकि दिमाग को शक्तिशाली बनाने के लिए बहुत आवश्यक है उनको दिमाग को पूरा आराम दें, इसलिए रोजाना सात से आठ घंटे की नींद तो जरूर लेना चाहिए। अगर गहरी नींद लानी है तो, क्योंकि नींद जिसको नहीं आती उसकी भी याददाश्त कमजोर हो जाती है। एक और उपाय बता रहा हूं, दो चम्मच शंख पुष्पी मिल जाएगी आपको, उसको डेढ़ कप पानी में, यदि आप उसको डेढ़ कप पानी में लेंगे शंख पुष्पी को, और <clears throat> यह भी ब्राह्मी की तरह से उपयोगी होती है, तो ये दो चम्मच शंख पुष्पी डेढ़ कप पानी में मिक्स करके इसको लेवें, निश्चित रूप से आपके लिए बहुत उपयोगी होगी। किसी भी ना मिले तो ऐसे भी ले सकते हैं, तो इसको खाएं चबा चबा करके, तो अच्छी प्रकार से आपकी बुद्धि की वर्धक है, बुद्धि के लिए बहुत अच्छी उपयोगी है। एक अन्य उपाय, रात को जो व्यक्ति बुद्धि को बढ़ाना चाह रहे हैं तो रात को जो व्यक्ति सो रहे हैं तो दो चुटकी दालचीनी का पाउडर जो है उसको शहद में मिला करके यदि खाएंगे तो इससे भी याददाश्त बढ़ जाती है। एक और उपाय, एक डेढ़ कप, एक या डेढ़ कप आपको दूध लेना है और उसको गर्म कर लेना, उसमें डेढ़ चम्मच जटा मानसी मिला देना। ये पंसारी के पास मिल जाती है, जो लोग जड़ी बूटियां रखते हैं उनके पास मिल जाती है। तो जटामांसी को मिला लेना इसमें और डेढ़ चम्मच मिलाना। इस तरह का प्रयोग ये आपको दिन में दो बार करना है। ये कमजोर दिमाग के लिए तो अच्छी है ही, कमजोर दिमाग को तो ठीक करती है, लेकिन साथ में याददाश्त को भी बढ़ा देती है। तो एक डेढ़ कप दूध लेकर के उसको गर्म करना, उसमें एक डेढ़ चम्मच जटामांसी मिला लेना। यदि एक कप दूध लिया है तो एक चम्मच जटामांसी, दो डेढ़ कप लिया है तो डेढ़ डेढ़ चम्मच जटामांसी। ये दिन में दो बार कर सकते हैं, दो बार तो सुबह और शाम को इसको कर सकते हैं, इसको मिला करके पी जाना। एक और बड़ा सुंदर सा प्रयोग है, वो खूब सारे लोग पहले इस परंपरा से करते हैं। जायफल जो होता है, जायफल, जावित्री आदि बहुत सारे ऐसे फल होते हैं सूखे, जिनको हवन में की सामग्री में भी डालते हैं, आयुर्वेद की औषधियां भी बनती है। तो जायफल जो व्यक्ति खाता रहता है उसकी भूलने की जो समस्या है वो दूर हो जाती है। और अगर बार बार कोई व्यक्ति भूल रहा है ना, तो उसमें हल्दी और जायफल दोनों ही आपको प्रतिदिन प्रयोग करना चाहिए। हल्दी जायफल अपने जेब में रख लो, आपको हल्दी जायफल खाने से भूलने की समस्या सॉल्व हो जाएगी। अगर एक चुटकी केसर हम दूध में मिला करके रोजाना पिए ना, तो दिमाग की कमजोरी भी दूर होगी, याददाश्त भी बढ़ेगी। अखरोट खाने से, एक मजाक में कुछ लोग बोलते हैं कि क्या खाने से बुद्धि बढ़ती है, कोई बोलता है अखरोट खाने से, कोई बोलता है बादाम खाने से। एक व्यक्ति कहता है नहीं, न अखरोट से न बादाम से बुद्धि बढ़ती है, ठोकर खाने से, ऐसे बोलते हैं। लेकिन ये तो मजाक की बात है, वास्तव में अखरोट हमारी ब्रेन की आकृति का बना हुआ होता है, इसलिए अखरोट खाने से भी दिमाग शक्तिशाली बनता है। कई सारे ऐसे रिसर्चेस हो चुके हैं जिसमें रोजाना अखरोट कर, करें सेवन यदि, तो आपकी बुद्धि याददाश्त तेज हो जाती है। आंवला का रस, हालांकि अब तो एक महीना बाकी रह गया आंवला, आंवले के रस का यदि रोजाना हम सेवन करें तो भी दिमाग में शक्ति बढ़ती है, दिमाग की शक्ति बढ़ जाती है। आंवले के रस में यदि शहद मिलाकर सेवन कर सकते हैं कोई तो ऐसा करें, आपको कसैला नहीं लगेगा। ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड्स होते हैं वो जिन चीजों में होते हैं उनका भी सेवन हमें करना चाहिए, जैसे अखरोट और भी ऐसे बहुत सारे तत्व होते हैं। जैसे अखरोट के बारे में तो मैंने अभी बताया, मुझे अभी बहुत सारी चीजें तो अभी याद नहीं है, लेकिन अखरोट में ओमेगा थ्री भी होता है। वैसे एक अलसी भी बड़ी अच्छी होती है ओमेगा थ्री का लिए, तो अलसी का भी सेवन करना चाहिए जिनको शरीर में मांस को बढ़ाना है, जो मांसपेशियों को बहुत बढ़िया रखना चाहते हैं, जो इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं, जो कब्ज को दूर करना चाहते हैं, जो दिमाग को तेज करना चाहते हैं, ओमेगा थ्री को भी भरपूर मात्रा में लेना चाहते हैं, वे लोग अलसी का भी प्रतिदिन प्रयोग करें। अपने उल्टे हाथ यानी लेफ्ट वाले हैंड से आप काम करना, ज्यादातर लोग राइट ही होते हैं लेकिन कुछ लोग लेफ्टी भी होते हैं, तो जिस का हाथ से आप ज्यादा काम कर रहे हैं उसके विपरीत वाले हाथ से आप काम करना शुरू करें, इससे भी दिमाग का दूसरा वाला भाग सक्रिय हो जाता है और नई कोशिकाएं बनाता है, इससे दिमाग तेज हो जाता है। इसके लिए आप उल्टे हाथ से लिखना भी शुरू कर सकते हैं, उल्टे हाथ से और भी कई सारे कार्य होते हैं वो कर सकते हैं। तो ये छोटा सा एक प्रयोग बताया। अगर आप लोग ऑफिस में काम करते हैं तो <clears throat> काम करते वक्त आपको दो तीन मिनट, दो पांच मिनट के लिए आपको आंखें बंद करके थोड़ा थोड़ा विश्राम करिए, मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसे आराम से कुर्सी के पीछे लेट जाइए। लेटने का मतलब गर्दन आरामदायक स्थिति में ले आइए, इससे भी दिमाग शांत होता है और फिर आगे ज्यादा तेजी से काम करने के योग्य बनता है। ये भी थोड़ा सा बड़ा अच्छा प्रयोग है। एक पानी की मात्रा आपको आपको कम नहीं पीना, पानी पूरा पीना है। पानी हमारे शरीर में तरलता बना के रखेगा, दिमाग तेज करेगा और डिप्रेशन आदि से भी बचा के रखेगा। एक प्रयोग है पंद्रह ग्राम अखरोट, पंद्रह ग्राम अखरोट और बारह ग्राम किशमिश, दोनों को मिला करके चबा चबा के खाएं निश्चित रूप से। और रोजाना अलसी के बीज भी खाएं तो भी आपका दिमाग तेज होगा। गुड़ में अगर 25 ग्राम तिल मिलाकर खाएं, मैं ज्यादा इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि तिल सबको सूट नहीं करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको पेट, जिनका ऐसा हो जाता है कि बार बार दस्त लगने की समस्या हो जाती है। तो इसलिए 25 ग्राम तिल को मिलाना है गुड़ में और इससे भी दिमाग शक्तिशाली बन जाता है उसको खाना। और जब सबसे पहले प्राकृतिक उपाय हैं ये सारे के सारे, इस कार्यक्रम में आप प्राकृतिक उपायों को करके 100 प्रतिशत सकारात्मक परिणाम पा सकते हैं। दिमाग तेज करने के लिए इन बताए हुए जितने भी उपाय हैं, एक दो को यदि अपना लेंगे तो निश्चित रूप से आप सब अपने दिमाग की शक्ति को अच्छा बड़ा, बढ़िया बना सकते हैं, कमज़ोर दिमाग को अच्छा बना सकते हैं और कम याददाश्त को तेज कर सकते हैं। ये सौ प्रतिशत रिज़ल्ट देने वाले हैं। इसके लिए आपको डेली योग का सहारा भी लेना चाहिए। रोज 40 मिनट का आपको योग करना चाहिए प्रतिदिन। आसन, प्राणायाम, सूर्य नमस्कार, इससे भी दिमाग तेज होता है। सर्वांग आसन, शीर्षासन, हलासन, चक्रासन, पश्चिम उत्तान आसन। सुबह उठ करके आठ से दस मिनट अनुलोम विलोम का प्राणायाम ज़रूर करना ही चाहिए आपको। पाँच मिनट भ्रामरी और पाँच मिनट कपाल भाती और पाँच मिनट ही भस्त्रिका। ये लगभग पंद्रह, बीस, बाईस, पच्चीस मिनट का तो आपको ये प्राणायाम ही करना चाहिए। उसके अलावा एक त्राटक आपको बताएँगे, पहले भी बता रखा है और आगे भी बताएँगे। त्राटक करना चाहिए, अग्नि त्राटक, एक दीपक जलाकर उसकी लौ पर आपको एक एक टक देखते रहना लगातार हाँ एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट तक लगातार इसका त्राटक करिए। या सफ़ेद कागज़ पर एक छोटा सा बिंदु बना दीजिए ब्लैक पेन से, उस पर देखते रहिए लगातार दीवार पर चिपका करके और एक मीटर की दूरी पर बैठ जाएँ बिना पलके झपकाए, आँखों की सीध में रखें, बिना पलके झपकाए इसको देखते हुए, देखते रहें जब तक आँखों में दर्द, आँसू आदि आदि नहीं आने लगे। धीरे धीरे रोज करेंगे तो फिर ये ठीक होने लगेगा। और दो मिनट बिना पलकें झपकाए अगर पूरा फोकस आप इस बिंदु पर करेंगे, निश्चित रूप से दो सप्ताह में आपके अंदर की सोई हुई शक्ति जाग जाएगी, आपके दिमाग को अत्यंत शक्तिशाली बना भी देगी। पढ़ाई आदि तो बच्चों के लिए, बच्चों का खेल हो जाएगा जितने भी बड़े लोग हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा सुबह प्राणायाम करने के बाद बिंदु त्राटक जो अभी मैंने बताया, और आखिर में दस मिनट शा, शांत बैठ करके सांसों पर ध्यान करना, अपनी आती जाती सांसों को मन से देखने का प्रयास करना, और इससे भी दिमाग शांत होगा। और उसके अलावा इस प्रयोग को आप रात को भी कर सकते हैं सोने से पहले, और सुबह भी कर सकते हैं। बिंदु त्राटक का जो अभी आपको बताया, बिंदु बना करके सफेद कागज पे या सफेद बोर्ड पर, और ये बहुत बढ़िया प्रभावशाली उपाय है, इसलिए मैं इसको जोड़ दे करके बोल रहा हूँ। इसके अलावा और भी कुछ नुस्खे होते हैं। लीची जो आप फल के रूप में देखते हैं, लीची, नारियल, पिस्ता, इनको खाने से दिमाग की शक्ति बढ़ती है, इनका सेवन ज़रूर करना चाहिए। तीन ग्राम कलौंजी जो प्याज का बीज होता है, तीन ग्राम कलौंजी और का चूर्ण, अगर इनका चूर्ण बना दिया जाए, तीन ग्राम कलौंजी का चूर्ण बना दिया जाए और आपको शहद में इसको मिला करके चाटना है। ये भी स्मरण शक्ति को बढ़ाता है। एक और उपाय बताता हूँ, खाना खाने के बाद अगर रोजाना 20 ग्राम घी और 30 ग्राम शहद मिला करके, बराबर मात्रा में मत मिलाना, नहीं तो ये विष का काम करता है, जहर का काम करता है। तो 20 ग्राम तो घी, twenty grams and thirty grams यानी 30 ग्राम शहद, इनको मिला करके खाया जाए तो दिमाग की शक्ति शक्ति बढ़ जाती है। सुबह शाम आंवले का मुरब्बा गाय के या बकरी के दूध के साथ यदि हम खाएं तो कैसी भी दिमागी कमजोरी वो खत्म हो जाती है, निश्चित बात है। और अंतिम आज का उपाय बता रहा हूँ, ब्राह्मी, शंख पुष्पी, आंवला, गिलोय, जटामांसी, इन सब को बराबर मात्रा में अगर हम लेकर के चूर्ण बना लेवें, रोजाना सुबह शाम पानी के साथ दो तीन ग्राम इस चूर्ण को लेवें तो ये दिमाग को तेज करने का बहुत बढ़िया उपाय है और आसान सा उपाय। फिर बोल रहा हूँ, ब्राह्मी, शंखपुष्पी, आंवला, गिलोय, जटामांसी, ये पांचों चीजों को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना लो और ये खराब नहीं होता साल भर, आराम से इसका प्रयोग करें। सुबह शाम पानी के साथ दो से तीन ग्राम ही लेना है बस, और कुछ नहीं करना। इसमें दूध का भी कोई समस्या नहीं है। तो ये इतने सारे उपाय आज आपको बताए मैंने। इन उपायों को करके कोई भी एक दो तीन कोई भी उपाय ले लीजिएगा, इनको नियमित रूप से हम करेंगे तो निश्चित रूप से आप सब के लिए बड़े उपयोगी होंगे, आपके दिमाग की सोई हुई शक्तियां जाग जाएंगी। आज इतना ही, सभी को सादर नमस्ते। ओम शम, जय हिंद, जय भारत।